नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है। और अमूमन मैं दिन में तीन बार आता नहीं हूँ वीडियो बनाने के लिए, लेकिन आज सुबह से जो खबर आई, शुक्रवार की सुबह जो है, बहुत ही अच्छी खबर नहीं थी और उससे नींद खुली। उसके बाद कई तरह के टेलीफोन आ रहे थे, लेकिन जब तक खबर कंफर्म नहीं हुई मैंने आप लोगों के सामने लेकर नहीं आया, लगातार अपडेट दे रहा हूँ। लेकिन सुबह के बाद अब दोपहर हो चुकी है और जिस तरह से सूरज खिलखिलाया यहाँ पर मुंबई में, उसी तरह से कम से कम जो मायूसी थी, जो चिंता की लहरें थी, वो कम हुई हैं। और इस बात की आधिकारिक पुष्टि किसी और ने नहीं बल्कि बीसीसीआई, भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने किया है। स्टेटमेंट आया, पहले जय शाह जो सेक्रेटरी हैं उनका स्टेटमेंट आया, उन्होंने अश्योर किया सब लोगों को जितने क्रिकेट प्रेमी थे, ऋषभ Pant के चाहने वाले थे, कि भाई उनकी चोट बहुत गंभीर नहीं है, बीसीसीआई इस पर नज़र बनाए हुआ है। इसके बाद अब से कुछ ही देर पहले बाकायदा बीसीसीआई ने अपनी प्रेस रिलीज जारी की और ये बहुत अच्छी बात है। नॉर्मली क्या होता है ऐसी घटनाओं में बीसीसीआई पहले जो होता था चुप रहती थी, अलग-अलग तरह के कयास लगाए जाते थे कि क्या है क्या नहीं है, और बहुत सारे मीडिया हाउस में मतलब अलग-अलग तरह की खबरें चलने लगती थी। लेकिन ये अच्छी बात है, बीसीसीआई ने जो पूरे रिकॉर्ड हैं अब तक के, उन्होंने बताया कि कहाँ उनके फोरहेड में दो टाँके लगे हैं, उनको स्टिच आई है, इसके अलावा उनके रिस्ट में भी समस्याएं हैं, इंजरी हैं, पूरी उन्होंने इंजरी की डिटेल दी है, बताया है, डॉक्टर के संपर्क में है। ये भी कहा गया है कि पूरी तरह से बोर्ड जो है एक तरह से ऋषभ Pant के पीछे लगा हुआ है, उनकी देखभाल में, उनके परिवार के साथ टच में है। और जितने भी लोगों से बात हुई है, जो चीज़ें ही हैं, अलग-अलग तरह की कुछ घटनाएं, कुछ एग्जैजरेशन भी हैं। फिलहाल मैं उस उन सारी खबरों को कंफर्म भी नहीं कर पा रहा हूँ इंडिपेंडेंटली, जो वहाँ के लोकल रिपोर्टर हैं उनसे बात करने की मैंने कोशिश की, कई लोगों ने कहा, हालांकि थोड़ी सी एक तरह से मायूस करने वाली बात यह है कि सोशल मीडिया में कुछ लोग ये शेयर कर रहे हैं ऋषभ Pant के फ़ोटो जो थोड़ी सी विचलित करने वाले हैं, ज़रूरत नहीं है। हॉस्पिटल्स की कई तस्वीरें कई लोगों ने शेयर की हैं, शायद उनको अवॉइड किया जा सकता था, क्योंकि देखिए मामूली सिर्फ खबर सुनने से जब हम इतने सकते में हैं, इतने चिंतित हैं, तो जब आप उस तरह की तस्वीरें देखते हैं, चाहे कार की तस्वीरें, चाहे आप उनके इंजरी की तस्वीरें जो देखते हैं, उनके वीडियोस देखते हैं, उसके बाद के घटनाक्रम को देखते हैं, तो थोड़ी सी परेशानी होती है। कई लोग ये भी कह रहे हैं कि जब Pant खिड़की से बाहर निकले तो उनके कुछ पैसे थे, उसको भी कुछ युवक लेकर भाग गए। पता नहीं है सच कितना है, और अगर ये सच है तो वाकई में बहुत दुख की बात है कि ये, और ये ऋषभ Pant क्रिकेटर की बात नहीं है, कोई भी, और ये होता है हिंदुस्तान में अक्सर, हम लोग जानते हैं सुनसान इलाके में जब भी गाड़ी पलटती है तो कई लोग मदद करने भी आते हैं और कई लोग उस समय लूटपाट में भी लग जाते हैं, जो शायद बहुत ही निंदनीय बात है और हमें सबक लेना चाहिए। खैर फिलहाल इस वक्त ऋषभ Pant की हम बात कर रहे हैं और ये अच्छा लगा कि कम से कम ऋषभ Pant को लेकर पूरी दुनिया में चिंता है। पाकिस्तान के कई क्रिकेटर, उन्होंने ऋषभ के हेल्थ के लिए, स्वास्थ्य के लिए कामना की है। शाहीन शाह अफरीदी ने खुद ट्वीट किया। इसके अलावा कई और खिलाड़ी हैं, ऋषभ के खुद साथी खिलाड़ी, चाहे अश्विन की बात करें, मोहम्मद शमी की बात करें, तमाम साथी खिलाड़ी, रुद्र प्रताप सिंह, इरफान पठान, सब लोगों ने ट्वीट करके, चूँकि ये घटना एक ऐसी है, कोई भी जो भी सुना वो चुप नहीं रह सकता था। सब लोगों ने अपनी एक कंसर्न ज़ाहिर किया है और जो एकमात्र जो तसल्ली की बात फ़िलहाल अब जो एक थोड़ी सी राहत की खबर है कि जो शुरू में जो डर था, और वाकई में मैं आपको बताऊँ कि शुरू में बहुत डर था, इस खबर को आने से पहले भी मैंने काफ़ी वक्त लिया, चाहे ट्वीट करने में या खबर को आप लोग तक पहुंचाने में, क्योंकि ये एक मामूली खबर नहीं थी, एक क्रिकेटर की खबर नहीं, क्रिकेट की खबर नहीं थी, ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं थी, ये किसी के स्वास्थ्य की खबर है। उस परिवार के बारे में सोचकर मतलब थोड़ा सा अजीब लग रहा था, लेकिन चलिए कम से कम आप सारे फैंस की हैं, प्रार्थनाएँ हैं, दुआएँ हैं, जितने लोग पूरी दुनिया में, उनकी दुआओं का असर दिख रहा है। Pant अब बेहतर हैं और देहरादून में हैं, उम्मीद की जानी चाहिए और जल्द बेहतर होंगे वो। साल के अंत में ये बुरी खबर आई है, लेकिन उम्मीद की जानी चाहिए जब नए साल की शुरुआत होगी ऋषभ Pant उसी तेवर में नज़र आएँगे, उसी जुनून में नज़र आएँगे और बड़ी सीरीज़ आने वाली है, आईपीएल आने वाली है और उनका बल्ला चमकेगा, उसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन फ़िलहाल उनके तमाम चाहने वालों के लिए, क्रिकेट फ्रेटर्निटी के लिए बहुत सुकून की खबर है कि ऋषभ Pant खतरे से बाहर हैं, बेहतर हैं, रिकवर कर रहे हैं। BCCI पूरी तरह से उनका ध्यान रख रही है, हॉस्पिटल्स के जो डॉक्टर्स हैं वो उनका ध्यान रख रहे हैं। तो फ़िलहाल इन्हीं बातों के साथ आप लोगों का एक बार फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ। अगर कुछ और अहम इंपॉर्टेंट जानकारी रही तो मैं फिर अपडेट करूँगा, लेकिन मुझे लगता है कि अब जो है खतरे से बाहर है और ये हम सब लोगों के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। Thank you very much.